दोस्तों आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं कंपैरिजन इस योनेक्स के ASTOX SMASH BADMINTON RACKET का वर्सेस योनेक्स के ARCSABER 71 light badminton racket का। तो आप देख सकते होंगे ये रहे दोनों रैकेट मेरे पास में। तो आज इनका करेंगे कंपैरिजन। तो आइए देख लेते हैं इस छोटे से इंट्रो के बाद। सो हे दोस्तों, मैं हूं हर्षित और स्वागत है आप सभी का Sports Hukoty यूट्यूब चैनल में। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर देना ताकि हमारा ये काम और फैले और मोटिवेशन मिले वीडियोस बनाने में, तो अच्छा लगता है। तो शेयर ज़रूर करना और लाइक करना। लाइक करना फ्री है, लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते। सो गाइज, अब यहाँ पे आप देख सकते होंगे ये बेसिकली मेरे पास है योनेक्स का ASTOX SMASH BADMINTON RACKET, ये है योनेक्स का ARCSABER, राइट। तो आप देख यहाँ पे देख रहे होंगे दोनों रैकेट। सबसे पहले यहाँ पे कवर की बात करूँ तो इस तरीके के हैं। ये है ASTOX SMASH, ये है ARCSABER. कवर की बात करूँ तो यहाँ पे फर्स्ट लुक में कवर जो अच्छा लगता है मुझे पर्सनली वो ये अच्छा लगता है, राइट। दोनों के डिज़ाइन में डिफरेंस है, राइट, दोनों यूनिक से हैं, लेकिन ARCSABER का जो कवर है वो क्लियरली बहुत ही ज़्यादा पसंद है मुझे। और अगर मैं क्वालिटी की भी बात करूँ ना, अंदर से फोम पैडिंग की भी, तो इस योनेक्स के ASTOX SMASH वर्सेस योनेक्स के ARCSABER में ARCSABER जीत जाता है। ARCSABER का डिज़ाइन भी अच्छा है, क्वालिटी भी अच्छी है, कैरी करना भी आसान है, फोम पैडिंग भी कंपैरेटिवली अच्छी है, राइट, ये चीज़ है। और मतलब it is clearly a winner. जबकि अगर मैं प्राइस की बात करूंगा इस, तो ये जो ASTOX SMASH है तकरीबन आपको दो हज़ार रुपये का, और कहीं केस में तो इक्कीस सौ तक भी चली जाती है इसकी प्राइस, राइट, क्योंकि फ्लक्चुएट होती रहती है। तो जनरली ये दो हज़ार रुपये का आपको मिलता है और ये आपको सत्रह सौ अट्ठारह सौ रुपये का मिलता है ARCSABER. उसके बावजूद भी ARCSABER के कवर की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, राइट। तो खैर अभी इनको निकालते हैं बाहर। कवर के बारे में मैंने आपको बता दिया, प्राइस के बारे में बता दिया। ये मैंने निकाला ARCSABER, ये मैंने निकाला ASTOX SMASH। दोनों के कवर को साइड में रखते हैं। सो आप देख सकते होंगे यहाँ पर ये है बेसिकली मेरा ARCSABER और ये है ASTOX SMASH। तो सबसे पहले जो फर्स्ट लुक यहाँ पे हाथ में बेसिकली अगर मैं बात करूँ लुक वाइज, तो दोनों ही काफ़ी अच्छे लगते हैं। आप देख सकते होंगे लुक वाइज यहाँ पर मुझे पर्सनली, मैं आपको सच बताऊँ तो ये जो है ना ASTOX SMASH लुक इसका ज़्यादा प्यारा लगता है, क्योंकि इन्होंने इसके अंदर थोड़ा अलग सा यहाँ पे मटेरियल यूज़ किया है, राइट। तो उसको ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी इसके अंदर एक एक बहुत ही ज़्यादा ओवर स्मूथ टेक्सचर सा है इसके अंदर, मतलब काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगता है इसको हाथ में पकड़ के। इस तरीके के केमिकल का यूज़ किया गया है पेंट के ऊपर और लुक वाइज भी काफ़ी सही है। आप प्लीज़ बताइएगा कमेंट करके कि आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा लुक वाइज। अगर मैं बात करूँ इसकी, तो इसके अंदर फिनिश जो है मैटे टाइप में दी हुई है, ये भी काफ़ी अच्छी होती है। लेकिन अब अगर ये अच्छा लग रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये अच्छा ही है। जब आपको हाथ में पसीना वगैरह आएगा तो इन दैट केस इसके फिसलने के चांस ज़्यादा रहेंगे इस तरह से गिर के, क्योंकि इस तरीके का इसका स्मूथ सा सरफेस है। कंपैरेटिवली ये कम गिरेगा फिसल के, इसके बहुत कम चांस है क्योंकि इसका सरफेस थोड़ा मैटे टाइप में है, तो ये इसकी एक एडवांटेज है, राइट। जबकि आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि ये रैकेट ARCSABER अट्ठारह सौ रुपये के आसपास का है और ये रैकेट दो हज़ार रुपये का है। ये वाला महंगा रैकेट है, राइट, और ये सस्ता है कंपैरेटिवली।
अब हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं शेप की, तो आप देख सकते होंगे दोनों की ही शेप जो है आइसोमेट्रिक यहाँ पे आपको मिल जाती है, जो कि मेरी फेवरेट है। दोनों में ही एरोडायनेमिक्स का फ्रेम दिया हुआ है, ये चीज़ है। आ, यहाँ पे ग्रेफाइट और एल्यूमिनियम मटेरियल से बने हुए हैं और स्पेशली इसके अंदर थोड़ा ज़्यादा यूज़ है और ग्रेफाइट वगैरह का। अगर मैं बात करूँ फ्लेक्सिबिलिटी की, तो इसके अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी आपको काफ़ी सही मिल जाती है एस्ट्रोक्स स्मैश के अंदर, ये चीज़ें आप देख सकते होंगे फ्लेक्सिबिलिटी इसके अंदर है कहीं ना कहीं, राइट। हालांकि ये कुछ खास ज़्यादा फ्लेक्सिबल रैकेट्स हैं नहीं, लेकिन लिटिल बिट मिल जाती है। वहीं अगर मैं बात करूँ इस ARCSABER की, तो इसके अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी आपको थोड़ी बहुत मिल जाती है, लेकिन कंपैरेटिवली मुझे ASTOX SMASH जो है थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेक्सिबल फील हो रहा है, मतलब शॉट वगैरह लगाते हुए ये ज़्यादा यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी फील होगी, इसके अंदर ARCSABER के अंदर कम होगी, ASTOX SMASH के अंदर ज़्यादा होगी, ये चीज़ है। अब गाइज अगर मैं बात करूँ स्ट्रिंग टेंशन की, तो बेसिकली इसके अंदर आपको ARCSABER में 30 lbs तक की मैक्सिमम टेंशन मिल जाती है, जबकि ASTOX SMASH के अंदर आपको 28 lbs तक की ही टेंशन मिलती है, राइट। इसके बाद थोड़ी सी मैं आपको ना एक बार इनकी आवाज़ सुनवाता हूँ। ये है हमारा ARCSABER, इसको साइड में रखते हैं। अब ये जो आवाज़ है ये है हमारी आवाज़ बेसिकली ASTOX SMASH की। सो आप देख सकते होंगे क्लियरली आपको डिफरेंस नजर आ गया होगा। चलिए एक बार इनके वेट का कंपैरिजन मैं आपको दिखाता हूँ। वेट का कंपैरिजन आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा दोनों का। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते होंगे ये है ASTOX SMASH badminton racket Yonex का, और यहाँ हमने रखा तकरीबन 79 ग्राम का यहाँ पर योनेक्स का ASTOX SMASH badminton racket है। सो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते होंगे यहाँ पर ये योनेक्स का ARCSABER racket है और इसका जो वेट है वो है तकरीबन आप देख सकते होंगे 83 ग्राम्स का, जहाँ पर यहाँ पे आप देख ही सकते होंगे तकरीबन 84 ग्राम्स का ये badminton racket है।
गाइज मैंने इन दोनों का ही प्लेइंग टेस्ट किया है, जैसे कि आप देख देख सकते होंगे स्क्रीन पे मैंने दोनों का ही यहाँ पे प्लेइंग टेस्ट किया है।
अब गाइज अगर मैं बात करूं यहाँ पर ग्रिप की, तो इसके अंदर बेसिकली आपको जी फोर दोनों ही अंदर जी फोर ग्रिप यहाँ पे मिल जाती है। और अगर मैं ग्रिप की क्वालिटी की बात करूँ तो लगभग सेम ही है, क्योंकि योनेक्स का ये एक नेगेटिव पॉइंट है कि चाहे आप महंगे से महंगा रैकेट ले लो, इनका मतलब अभी तक जो मैंने देखे हैं, चाहे आप तीन हज़ार का भी रैकेट ले लो उसमें भी ग्रिप की क्वालिटी इंप्रूव नहीं करते, आपको ग्रिप अलग से ही खरीदनी पड़ती है, राइट। तो वो चीज़ है, तो ग्रिप की क्वालिटी तो लगभग सेम ही है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे रख के आपको दिखाने के लिए, तो आप देख सकते होंगे लगभग दोनों लेंथ वाइज भी हर चीज़ एकदम परफेक्टली सेम है इनके अंदर, राइट। ये चीज़ ज़रूर से मैं कहना चाहूँगा। कुछ इस तरीके का यहाँ पर ये सब चीज़ें हैं। और तो गाइज़ यहाँ पे अब मैं एक चीज़ आपसे बताना चाहता हूँ, मतलब बैलेंस वगैरह भी लगभग दोनों का ही सेम है। और जब मैं इनको यूज़ कर रहा था पर्सनली तो मुझे दोनों ही रैकेट जो है लगभग सेम से ही लगे, ये चीज़ है, ज़्यादा इनमें अंतर मुझे नहीं लगा। हालांकि ये चीज़ है कि हाँ थोड़ा सा ना ये मुझे फील होता है कि ये इस तरीके का इसके अंदर कुछ लगाया गया है, मतलब कुछ इस तरीके की टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई है एस्ट्रोक्स स्मैश के अंदर कि ये कुछ ज़्यादा ही लाइट फील होता है। तो इससे शॉट वगैरह लगाने में काफ़ी मतलब थोड़ी सी कंपैरेटिवली आसानी होती है, काफ़ी ज़्यादा तो नहीं कहेंगे लेकिन कहीं ना कहीं आपको इसमें थोड़ी आसानी होगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लाइट सा लगता है, पता नहीं क्यों ऐसा है, राइट। तो ये चीज़ है। अदरवाइज़ यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आ, मतलब आप ये चीज़ देखो कि ये रैकेट दो सौ रुपये इससे सस्ता है, यानी कि जो ARCSABER है वो अट्ठारह सौ के आसपास का है, कई बार ये सत्रह सौ तक भी आपको मिल जाता है और ये आपको दो हज़ार या इक्कीस सौ का मिलेगा। तो उस हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो इतना डिफरेंस दोनों में नहीं है जितना डिफरेंस प्राइस में है, राइट। लेकिन थोड़ा सा स्लाइटली यहाँ पर ये शॉर्ट वगैरह में ये बेटर है, आ, हल्का फुल्का, ज़्यादा नहीं, बहुत माइन्यूट सा मुझे डिफरेंस फील हुआ। ऑब्वियसली बात है जो इसके अंदर टेक्नोलॉजी मटेरियल यूज़ किया गया है वो इसके अंदर ज़्यादा बेटर होगा इस comparison in comparison to this. But by as per user experience मैं आप सभी को कहूँगा कि बस उन्नीस बीस का ही डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस इनके अंदर नहीं है। थोड़ा बहुत ही बिल्कुल माइन्यूट, मतलब थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा प्लेइंग में, मुझे जो फील हुआ थोड़ा बहुत डिफरेंस फील हुआ प्लेइंग में, कुछ खास ज़्यादा फील ऐसा नहीं हुआ। हाँ ये चीज़ ज़रूर है, अगर आप बेसिक्स में आपने पूरा देख लिया होगा, चाहे वो कवर का कंपैरिजन हो, ये सब चीज़ें हो, कई केसेस में ये विनर है और कहीं में ये विनर है। तो अगेन अब आपको डिसाइड करना है, अगर आपका बजट सत्रह सौ के आसपास तक का है तो आप इसके लिए जा सकते हैं, बढ़िया रैकेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ऐसी टेंशन की बात नहीं है कि भैया मैं तो yonex astrox smash ही लूँगा उससे ही कोई ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, नहीं, ये काफ़ी सही है, आप इसके लिए भी जा सकते हो। लेकिन अगर आपका बजट है दो हज़ार इक्कीस सौ तक का तो आप ऑब्वियसली इसके लिए जा सकते हो योनेक्स के एस्ट्रोक्स स्मैश तक। लेकिन ये सोचना कि मैंने ये लिया है तो ये इससे ज़्यादा बेकार है, ये वो है ना, ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है दोनों के अंदर, right. But obviously it's like a you know more like a technology kind of a thing, more ज़्यादा इस पर काम किया गया है, मटेरियल वगैरह। तो अगर आपके पास दो हज़ार इक्कीस सौ तक का है तो गो फॉर इट, नहीं है सोलह सत्रह सौ अट्ठारह सौ तक मैक्सिमम जा सकते हो तो इसके लिए जाओ, लेकिन परेशान मत होना, राइट। कुछ चीज़ें इसकी अच्छी हैं, टेंशन मत लेना कि भाई अगर आपने ये खरीद दिया तो इस बात की टेंशन मत लेना कि काश मैं ये ले सकता, क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इनफैक्ट कवर तो इसका एस्ट्रोक्स का कवर तो इनफैक्ट ARCSABER का ज़्यादा अच्छा है। सो ओवरऑल गाइज आप देख सकते होंगे, आप मैंने पूरी चीज़ें आपको बता दी, जो जो कंपैरिजन था। आई गेस कि आपको कुछ ना कुछ हेल्प तो ज़रूर मिली होगी इन रैकेट को परचेज़ करने के लिए। कौन सा आप परचेज़ करने वाले हो एक बार कमेंट करके लिख के ज़रूर बताइएगा, ARCSABER करोगे या फिर ये योनेक्स का ASTOX SMASH करोगे। तो बस दोस्तों यही थी वीडियो, पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें, ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।